नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर मैं आपका स्वागत करता हूं Fantasy Winning 11 YouTube channel पर। और दोस्तों हमेशा की तरह आशा यही है कि आपके चेहरे पर मुस्कान होगी। दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं fancode oman D20 league के आज के मुकाबले के बारे में जो खेला जाना है AMR और RUR दोनों ही टीमों के बीच में। तो दोस्तों टीम के कॉम्बिनेशन को सेट करने से पहले बात करते हैं दोनों ही टीमों के अब तक के टूर्नामेंट सफर के बारे में। सबसे पहले यदि बात करें AMR के बारे में तो पाँच मुकाबले इन्होंने इस टूर्नामेंट में अभी तक खेले हैं, इनमें से तीन मुकाबले जीते हैं और दो मुकाबलों में इन्हें हार मिली है। वहीं अगर RUR के बारे में बात करें तो मात्र चार मुकाबले खेलने के बाद तीन मुकाबलों में इन्हें जीत मिली है और दोस्तों एक ही मुकाबले में इन्हें हार मिली है। टेबल रैंकिंग की यदि यहाँ पर बात करें तो RUR पहले नंबर पर बनी हुई है, वहीं दोस्तों AMR की टीम नंबर दो पर पहुंच गई है। यानी आज का मुकाबला एक बार फिर दोस्तों काफ़ी कड़ा यहाँ पर रहने वाला है। और दोस्तों दोनों ही टीमें अभी तक हेड टू हेड यानी कि आमने सामने एक भी मुकाबले में नहीं हुई हैं। ये दोस्तों दोनों ही टीमें पहली बार इस मुकाबले में आमने सामने हो रही हैं। यदि दोस्तों बात करें ग्राउंड रिकॉर्ड के बारे में तो अभी तक इस पिच पर 20 मुकाबले खेले जा चुके हैं दोस्तों, जो कि इसी टूर्नामेंट के रहे हैं। ऐसे में पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने सात मुकाबले और दोस्तों बाद में यानी कि चेस करने वाली टीम ने तेरह मुकाबले जीते हैं। तो निश्चित तौर पर दोस्तों टॉस जीतने वाला कप्तान यहाँ पर फील्डिंग का फैसला आज एक बार फिर लेने वाला है। दोस्तों बात करें यदि फर्स्ट इनिंग के एवरेज स्कोर के बारे में तो 20 मुकाबलों का ये एवरेज स्कोर दोस्तों अभी तक एक सौ इक्यावन रन का निकल कर आया है। वहीं अगर बात करें पिछले पांच मुकाबलों के बारे में तो ये स्कोर एक सौ अट्ठावन पर पहुंच गया है। यानी आज एक बार फिर दोस्तों 150 से लेकर 160 रन के बीच में फर्स्ट इनिंग का स्कोर रहने वाला है। दोस्तों शुरुआत करते हैं विकेट कीपिंग के सेक्शन के साथ, लेकिन दोस्तों उससे पहले एक रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। यदि आप हमारे TELEGRAM CHANNEL से नहीं जुड़े हैं तो TELEGRAM CHANNEL से आप जरूर जुड़ जाइएगा, क्योंकि दोस्तों grand league head to head league की टीमें हम यहीं पर आपके लिए प्रोवाइड कराते हैं। और ऐसा कोई सा नया प्लेयर जो टीम में शामिल होता है जिसकी जानकारी आपको दोस्तों होना जरूरी है मैच से पहले, दोस्तों उसकी जानकारी हम TELEGRAM CHANNEL पर ही आपके लिए प्रोवाइड कराते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों यदि वीडियो पसंद आता है तो लाइक करने में किसी प्रकार की कंजूसी ना करें, कमेंट कर कर जरूर बताएं दोस्तों आपको हमारा वीडियो कैसा लगा है। दोस्तों अब बात करते हैं सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन से। यहाँ पर पहला नाम दिखने वाला है मोहम्मद नसीम खुशी के बारे में। दोस्तों हम यहाँ पर बात करें तो पहले मुकाबले और दूसरे मुकाबले में नंबर पाँच पर इन्होंने बैटिंग की थी। इसके बाद दोस्तों सातवें और लास्ट मुकाबले में पांचवें नंबर पर इन्होंने बैटिंग की है। दोस्तों रनों की बात करें तो ज़्यादा कोई खास स्कोर नहीं है, लेकिन पिछले मुकाबले में पांचवें नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए इन्होंने उनतीस रन बनाए हैं। तो दोस्तों ऐसे में देखा जाए तो आप हेड टू हेड टीम में इस प्लेयर को ड्रॉप कर सकते हैं, क्योंकि बैटिंग ऑर्डर दोस्तों पांचवें नंबर पर आ रहा है। तो उम्मीद यही है कि लगभग बीस से बाईस रनों के बीच में दोस्तों यदि अच्छा खेलते हैं तो ये स्कोर ये कर पाएंगे। वहीं दोस्तों यदि बात करें अपन ट्विंकल भंडारी के बारे में तो ये प्लेयर ऐसा है दोस्तों, अपनी टीम के लिए पहले दो मुकाबलों में इन्होंने ओपन किया है, इसके बाद चौथे और लास्ट मुकाबले में नंबर तीन पर बैटिंग की है। दोस्तों नौ रन पहले मुकाबले में बनाए, इसके बाद चार रन बनाए हैं और दोस्तों जब पिछले दो मुकाबलों की यदि बात करें तो तेईस रन और चौंतीस रन की पारी इनके बल्ले से निकली है। दोस्तों लास्ट मुकाबले में इनकी बैटिंग नहीं आई है क्योंकि AMR टीम ने पाँच ओवर में सिक्सटी रन बनाए थे एक विकेट के नुकसान पर और दोस्तों यहाँ पर मैच खत्म हो गया था, यानी कि दोस्तों डकवर्थ लूज लग गया था, इस कारण पिछले मुकाबले में इनकी बैटिंग नहीं आई है। तो ऐसा नहीं है, प्लेयर अच्छा है दोस्तों, आप आसानी से अपनी टीम में शामिल इन्हें कर सकते हैं, खासतौर पर हेड टू हेड और स्मॉल लीग यदि आप खेल रहे हैं। वहीं अगर बात करें दोस्तों प्रतीक अटावला के बारे में तो दोस्तों अपनी टीम के लिए लगातार ये प्लेयर ओपन कर रहा है, पांच मुकाबले इन्होंने खेले हैं और ऐसे में दोस्तों पहले मुकाबले को छोड़ दें, यहाँ पर ये एक रन पर आउट हुए थे, इसके बाद कंटिन्यू दोस्तों रन स्कोर ये कर रहे हैं। सत्तावन रन दूसरे मुकाबले में बनाए हैं, इसके बाद तैंतीस, इसके बाद दोस्तों पच्चीस और लास्ट मुकाबले की बात करें तो ताबड़तोड़ छब्बीस रनों की पारी इन्होंने खेली है क्योंकि पाँच ओवर का मुकाबला ही दोस्तों वहां पर हुआ था। तो निश्चित तौर पर दोस्तों ये प्लेयर ऐसा है जो आप अपनी टीम में आसानी से हेड टू हेड टीम में शामिल कर सकते हैं। यानी दोस्तों यहाँ से देखें तो ये दोनों ही प्लेयर काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। दोस्तों बात करते हैं बल्लेबाजों के बारे में, तो पहला नाम आपको दिखने वाला है रफ़ीउल्लाह एम का। दोस्तों पहले मुकाबले में पांचवें, इसके बाद ओपन करने आए थे, इसके बाद दोस्तों दो मुकाबलों में पांचवें छठवें नंबर पर बैटिंग करने आए हैं। पिछले मुकाबले में नंबर तीन पर ये बैटिंग करने आए हैं। दोस्तों ये प्लेयर ताबड़तोड़ बैटिंग के लिए जाना जाता है, इसलिए दोस्तों ज़्यादा बड़ा स्कोर ये कर कर नहीं देते हैं। लेकिन अच्छी बात यह है कि ये प्लेयर बॉलिंग भी करता है, तो इस लिहाज से हम इन्हें अपनी टीम में शामिल जरूर कर सकते हैं। पहले मुकाबले में छियालीस, दूसरे मुकाबले में छः, इसके बाद पच्चीस, अठारह और लास्ट मुकाबले में उन्नीस रन की शानदार पारी इन्होंने खेली है। यानी देखा जाए तो हर मैच में लगभग इनका स्कोर दोस्तों एवरेज चल रहा है। और बॉलिंग की बात करें तो पिछले चार मुकाबलों से लगातार दोस्तों बॉलिंग कर रहे हैं। पिछले मुकाबले में तीन ओवर किए थे, इससे पहले लगातार चार ओवर ये करते हुए आ रहे हैं और पिछले तीनों मुकाबलों में एक एक विकेट भी निकाल कर दिए हैं। तो निश्चित तौर पर दोस्तों आप इन्हें अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं और ग्रैंड लीग के लिहाज से आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। वहीं अगर बात करेंगे दोस्तों अपन खालिद खेल के बारे में, तो ये प्लेयर ऐसा है दोस्तों नब्बे परसेंट लोगों ने इन्हें अपनी टीम में शामिल किया है और RUR के लिए दोस्तों ये प्लेयर लगातार नंबर तीन पर बैटिंग कर रहा है। चारों के चारों मुकाबले इन्होंने खेले हैं, पहले मुकाबले में बयालीस, इसके बाद ग्यारह, इसके बाद चौदह और लास्ट मुकाबले में शानदार साठ रनों की पारी इन्होंने खेली है। दोस्तों यदि बात करें RUR बाद में बैटिंग करता है तो ऐसे में निश्चित तौर पर आप इन्हें कैप्टन और वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं ग्रैंड लीग में। वहीं अगर दोस्तों बात करें अपन जोहेब के बारे में, जोहेब मन्नत के बारे में, दोस्तों ये प्लेयर ऐसा है चार में से दोस्तों सिर्फ इन्होंने एक मुकाबला खेला है जो कि लास्ट मुकाबला है और वहां पर दोस्तों ओपन करते हुए पैंतालीस रन की पारी खेली है। यानी शुरुआत के जो मुकाबले रहे हैं वहां पर टीम ने इनको ड्रॉप किया है। तो ऐसे में दोस्तों बात करें तो अभी तक इन्होंने मात्र टी ट्वेंटी क्रिकेट के दो ही मुकाबले टोटल इन्होंने खेले हैं, यहाँ पर इकसठ रन इनके बल्ले से निकले हैं और पिछले मुकाबले में दोस्तों पैंतालीस रन बनाए हैं। तो इस लिहाज से देखें तो बाईस ही परसेंट लोगों ने इन्हें अपनी टीम में शामिल किया है। यदि आप ग्रैंड लीग में दोस्तों इन्हें कैप्टन और वाइस कैप्टन ट्राई करते हैं तो ये आपके लिए डिफरेंट पिक का काम भी कर सकते हैं। वहीं अगर बात करें सोनावला के बारे में, छियासी परसेंट लोगों ने अपनी टीम में शामिल किया है। दोस्तों ये ऑलराउंडर प्लेयर है।
आप शुरुआत दो मुकाबले की बात करें तो वहाँ पर चौथे और छठवें नंबर पर बैटिंग की थी, लेकिन पिछले तीन मुकाबलों में टीम के लिए लगातार ये ओपन कर रहे हैं और पिछले ही मुकाबले में शानदार 22 रनों की पारी खेली है। उससे पहले 19 रन इन्होंने बनाए थे। और दोस्तों टूर्नामेंट के अभी तक इनके पर्सनल स्कोर की बात करें बयालीस रन जो कि हाईएस्ट रहा है, तीसरे मुकाबले में इन्होंने बनाए हैं। उससे पहले बाईस और उससे पहले जीरो रन बनाए हैं, यानी पिछले चार मुकाबलों को दोस्तों देखें तो शानदार रन ये अपने बल्ले से निकाल कर दे रहे हैं। वहीं बॉलिंग की बात करें तो चार मुकाबले में दोस्तों ये पांच विकेट अपनी टीम के लिए निकाल कर दे चुके हैं। पिछले दोस्तों एक मुकाबले को छोड़ दे जो कि चौथे नंबर का मुकाबला था, बाकी हर मुकाबले में दोस्तों इनको विकेट मिले हैं। और लेकिन दोस्तों बात करें ये आपको तीन से चार ओवर कर कर भी देने वाले हैं। निश्चित तौर पर आप इन्हें अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। और दोस्तों उस कैप्टन वाइस कैप्टन के लिहाज से ग्रैंड लीग में देखें तो आप इन्हें भी ट्राई कर सकते हैं। यदि दोस्तों आप ज़्यादा टीमें बनाते हैं तो निश्चित तौर पर आप इन्हें ट्राई कर सकते हैं। अब बात करेंगे दोस्तों अपन ऑलराउंडर सेक्शन पर। यहाँ पर पहला नाम आपको देखने वाला है महरम खान का। महरम खान की बैटिंग की बात करें दोस्तों तो ये आपको छठवें और सातवें नंबर पर लगातार बैटिंग करते हुए दिख सकते हैं, लेकिन देखा जाए काफ़ी नीचे बैटिंग कर रहे हैं। तो ऐसे में दोस्तों देखें बल्लेबाजी की हम ज़्यादा बात नहीं करेंगे, फिर भी स्कोर की बात करें दोस्तों इनका चौदह रन का हाईएस्ट स्कोर रहा है और पिछले मुकाबले में इनको बैटिंग नहीं मिली है। लेकिन बॉलिंग की बात करें तो लगातार चार ओवर चार ओवर ये आपको कंप्लीट कर कर देने वाले हैं। पहले मुकाबले दोस्तों लास्ट मुकाबले में इनको कोई विकेट नहीं मिला है, लेकिन उससे पहले लगातार इनको विकेट मिले हैं। दोस्तों पहले मुकाबले में दो, इसके बाद विकेट नहीं मिला है और सेकंड लास्ट मुकाबले में तीन विकेट निकालकर टीम के लिए दिए हैं, यानी ये प्लेयर आप आसानी से अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। अब बात करेंगे दोस्तों रामा रामानंदी के बारे में। पचासी परसेंट लोगों ने इन्हें अपनी टीम में शामिल किया है। पहले मुकाबले में सातवें नंबर पर बैटिंग करने आए थे, इसके बाद लगातार तीन मुकाबलों में छठवें नंबर पर बैटिंग की है, यानी निचले स्तर पर ये बैटिंग कर रहे हैं। दोस्तों लास्ट मुकाबले में तीन रन, इससे पहले बारह और इससे पहले सत्रह रन की पारी खेली है, इससे पहले इनकी बैटिंग नहीं आई है। और बात करें लास्ट मुकाबले में चार ओवर फेंकने के बाद चार विकेट अपनी टीम के लिए निकाले हैं, उससे पहले चार ओवर फेंकने के बाद तीन विकेट इन्होंने निकाले थे और उससे पहले दोस्तों इनको विकेट नहीं मिले हैं। तो निश्चित तौर पर दोस्तों आप इन्हें ग्रैंड लीग का कैप्टन बॉलिंग लिहाज से आसानी से रख सकते हैं, लेकिन हेड टू हेड टीम में दोस्तों आप इन्हें सिर्फ शामिल कर सकते हैं। अब बात करेंगे बशीम अली के बारे में। छियासी परसेंट लोगों ने टीम में शामिल किया है, लगातार टीम के लिए चौथे नंबर पर ये बैटिंग करते हैं। तो रनों की बात करें तो बाईस रन पहले मुकाबले में, इसके बाद दोस्तों छियालीस, इसके बाद पच्चीस और लास्ट मुकाबले में बाईस रन इनके बल्ले से निकले हैं। और बॉलिंग की बात करें तो ये प्लेयर आपको लगातार चार ओवर कंप्लीट कर कर देने वाला है और ये प्लेयर ऐसा है जिसे आप दोस्तों हेड टू हेड का कैप्टन, वाइस कैप्टन और स्मॉल लीग का कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों लगातार हर मुकाबले में इन्होंने विकेट निकाल कर दिए हैं। पिछले मुकाबले में एक, इससे पहले वाले मुकाबले में एक और इससे पहले लगातार दो मुकाबले में दो दो विकेट टीम के लिए निकाले हैं, यानी चार मैच खेलने के बाद छह विकेट ये अभी तक निकाल चुके हैं। तो देखा जाए हेड टू हेड स्मॉल लीगों में ये प्लेयर आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन की भूमिका जरूर निभाने वाला है।
अब दोस्तों बात करेंगे अपन हेमल टंडेल के बारे में, तो ये प्लेयर ऐसा है दोस्तों, ये सिर्फ बॉलर है, बल्लेबाजी के तौर पर दोस्तों आप इन्हें नहीं देख सकते हैं क्योंकि एक ही मुकाबले में बैटिंग आई है, वो बैटिंग आई है इनकी नब्बे नंबर पर। दोस्तों बात करें हर मैच में आपको चार ओवर ये प्लेयर कंप्लीट कर कर देने वाला है। पिछले मुकाबले में दो विकेट निकाले, उससे पहले हालांकि विकेट नहीं मिले हैं, लेकिन दोस्तों इसके पहले चार और एक विकेट टीम के लिए निकाल कर इन्होंने दिए हैं। तो दोस्तों देखा जाए तो आप इन्हें ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। वहीं अगर बात करें दोस्तों अपन गुस्ताव बर, बर्गर के बारे में, सात ही परसेंट लोगों ने टीम में शामिल किया है। दोस्तों ये प्लेयर ऐसा है जो आपको डिफरेंट पिक के तौर पर काम करने वाला है। चार मुकाबले इनके द्वारा खेले गए हैं और चारों मुकाबलों में टीम के लिए इन्होंने ओपन किया है। पहले मुकाबले में चौबीस, इसके बाद तीस, इसके बाद नौ और लास्ट मुकाबले में एक बार फिर दोस्तों बत्तीस रन बनाने में ये कामयाब रहे हैं। लेकिन दोस्तों कम लोगों ने इन्हें अपनी टीम में इसलिए शामिल किया है क्योंकि ये गेंदबाजी नहीं करते हैं। लेकिन दोस्तों बल्लेबाजी के लिहाज से देखें तो आपको दिख रहा है काफ़ी शानदार रन दोस्तों इन्होंने अभी तक अपने बल्लेबाजी में किए हैं। तो बॉलिंग डिपार्टमेंट पर आते हैं दोस्तों। उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो यदि पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करने में किसी प्रकार की कंजूसी ना करें और साथ ही साथ दोस्तों कमेंट कर कर जरूर बताएं आपको वीडियो कैसा लगा है। दोस्तों बात करेंगे बॉलिंग डिपार्टमेंट में, तो यहाँ पर पहला नाम आपको दिखने वाला है बिलाल खान का। दोस्तों बिलाल खान ऐसा प्लेयर है जो आपको पर मैच में एक विकेट निकाल कर दे रहा है। पांच मुकाबले खेले हैं, पहले मुकाबले में कोई विकेट नहीं मिला है, इसके बाद लगातार चारों मुकाबलों में दोस्तों एक एक विकेट निकाल कर टीम के लिए दिया है। वहीं अगर दोस्तों बात करें, ये प्लेयर ऐसा है जिसे दोस्तों आप जैसे आपको लगता है कि बॉलिंग सेक्शन से हमें एक प्लेयर ड्रॉप करना है तो इस प्लेयर को आप ड्रॉप कर सकते हैं क्योंकि एक ही विकेट निकाल कर अभी तक इन्होंने दिए हैं। पाँच मुकाबलों में चार ही विकेट अभी तक इन्होंने दिए हैं। वहीं अगर बात करें मोहम्मद नदीम के बारे में, तो ये बल्लेबाजी में दोस्तों थोड़ा बहुत स्कोर कर कर आपको देने वाले हैं क्योंकि छठवें नंबर पर लगातार टीम के लिए बैटिंग करते हैं। तो दो मुकाबलों में इनकी बैटिंग नहीं आई है और दो मुकाबलों में एक में पाँच और एक में दस रन इनके बल्ले से निकले हैं। वहीं बॉलिंग की बात करें तो पहले मुकाबले को छोड़ दें, यहाँ पर इनको विकेट नहीं मिले हैं, लेकिन लगातार दोस्तों चार, दो और एक विकेट टीम के लिए निकाल कर इन्होंने दिए हैं। और दोस्तों चार ओवर ये कंप्लीट आपके लिए करेंगे, यानी निश्चित तौर पर आप इन्हें अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। सात विकेट दोस्तों अभी तक अपनी टीम के लिए चार मुकाबलों में ये निकाल कर दे चुके हैं। वहीं अगर बात करें हसनैन शाह के बारे में, तो ये प्लेयर को 25 परसेंट लोगों ने टीम में शामिल किया है। दोस्तों बल्लेबाजी की बात नहीं करेंगे, पहले मुकाबले में टीम ने इनको ड्रॉप किया, लेकिन दूसरे मुकाबले में दोस्तों दो ओवर फेंके, कोई विकेट नहीं। तीसरे मुकाबले में तीन ओवर फेंकने के बाद तीन विकेट निकाल कर दिए हैं। इसके बाद चार ओवर फेंके हैं, एक विकेट टीम के लिए निकाल कर दिया है। यानी दोस्तों थोड़ा डाउटफुल ये प्लेयर है क्योंकि कितने ओवर फेंकेगा ये कंफर्म नहीं है, फिर भी दोस्तों कह सकते हैं तीन से चार ओवर ये आपके लिए कंप्लीट कर कर दे सकता है। वहीं अगर बात करें काले मुल्ला के बारे में, सत्तर परसेंट लोगों ने अपनी टीम में शामिल किया है, चार मुकाबले खेले हैं, चार ओवर दोस्तों ये कंप्लीट कर कर देते हैं और अभी तक चार विकेट अपनी टीम के लिए निकाल कर दिए हैं और चारों मुकाबलों में एक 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 विकेट निकाल कर टीम के लिए दिया है। यानी यहाँ से देखें तो कलीमुल्ला और बिलाल खान दोस्तों दोनों में से आप एक प्लेयर को अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं क्योंकि दोनों ही प्लेयर ऐसे रहे हैं जो पर मैच में एक विकेट निकाल कर आपको दे रहे हैं। वहीं अगर बात करें दोस्तों अदनान हक के बारे में, तैंतीस लोगों ने टीम में शामिल किया है। दोस्तों ये प्लेयर ऐसा है जो आपको कंप्लीट ओवर कर कर नहीं देगा, लगभग दो से तीन ओवर ये आपको कर कर देने वाले हैं, क्योंकि पहले मुकाबले में दो, दूसरे में दो, इसके बाद चार और चार ओवर फेंके हैं। इसके बाद दोस्तों लास्ट मुकाबले में भी तीन ओवर फेंके हैं। और ऐसे में विकेटों की बात करें तो एक एक विकेट शुरुआती दो मुकाबलों में निकाले हैं और दोस्तों बाद के दोनों मुकाबलों में विकेट नहीं मिले हैं। और लास्ट मुकाबले की बात करें तो यहाँ पर दो विकेट निकाल कर टीम के लिए दिए हैं। यानी ऐसे में देखा जाए दोस्तों तो आप इनको यहाँ से ड्रॉप कर सकते हैं, खासतौर पर हेड टू हेड टीमों की हम बात करें तो। दोस्तों आप कॉम्बिनेशन की यदि बात करें तो निश्चित तौर पर दोस्तों आप ऑलराउंडर को तीन से चार अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। तीन बल्लेबाज दोस्तों अच्छे इस दोनों ही टीमों में शामिल हैं। वहीं दोस्तों विकेट कीपिंग की बात करें तो ये दोनों प्लेयरों को कोशिश करें कि आप अपनी टीम में शामिल कर सकें। वहीं अगर बात करें दोस्तों बॉलर्स के बारे में तो यहाँ से आप तीन ही प्लेयरों को अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। दोस्तों ये वाला मैच ऐसा है जिसमें आप ग्रैंड लीग में आराम से विनिंग करेंगे, क्योंकि दोस्तों आपको हर प्लेयर की नॉलेज है और हर एक का आपको बैटिंग ऑर्डर मालूम है। तो निश्चित तौर पर दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करने में कंजूसी ना करें, शेयर जरूर करें दोस्तों अपने सब अपने दोस्तों के साथ। वहीं कमेंट कर कर जरूर बताएं आपको हमारा वीडियो कैसा लगा है। दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद दोस्तों।